नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कुछ क्वालिटी स्टॉक्स के बारे में। उससे पहले हम लोग मार्केट का डिस्कशन करेंगे। तो मार्केट में आज हम लोग को फिर से फॉल देखने को मिलता है। निफ्टी फिफ्टी करीब 250 पॉइंट से ऊपर हम लोग को गिरावट होते हुए दिखता है और करीब 16,438 के लेवल्स पे बंद होते हुए हम लोग को दिखता है। तो पिछले कुछ वीडियोस में ही बात किए थे कि ट्रेंड डाउनवर्ड का है, 20 के मूविंग एवरेज के नीचे प्राइस है तो बड़ा फॉल हो सकता है। एक बड़ा रेड कैंडल भी बना है, उसके बाद हम लोग को कुछ फॉलो अप कैंडल नीचे की तरफ बनते हुए दिख सकता है। तो चार्ट हम लोग को वीक दिख ही रहा था, उसी क्रम में हम लोग को बड़ा फॉल होते हुए दिखा है। आज गैप डाउन ओपनिंग भी हुआ है, रिवर्स रेपो रेट जो बढ़ा था उसके कारण हम लोग को गिरावट तो दिखा था ही मार्केट में। उसके बाद हम लोग को कुछ और फॉलो अप कैंडल बनते हुए दिख रहा है। तो अगला हम लोग को सपोर्ट देखने को मिलेगा दोस्तों 16,057 पे। तो इस लेवल पे हम लोग को सपोर्ट दिखेगा। अगला पिवट यहाँ पे है, पिछला भी यहाँ पे हम लोग को सपोर्ट दिखा था। तो इससे पहले अपना मेथड को फिर से एक बार डिस्कस कर लेते हैं। एक ट्वेंटी के मूविंग एवरेज को यूज करते हैं जो कि आपको ब्लू लाइन शो कर रहा होगा। दूसरा हम लोग 200 डेज के मूविंग एवरेज को यूज करते हैं जो कि आपको पिंक लाइन शो कर रहा होगा। और तीसरा इंडिकेटर हम लोग पिवट पॉइंट या पिवट लाइन भी यूज़ करते हैं जो कि आपको सपोर्ट या रेजिस्टेंस बताता है। तो हम लोग बाई करना कब पसंद करते हैं? मान लीजिए निफ्टी बीस ईटीएफ आप लोग को बाई करना था तो फर्स्ट एंट्री आप लोग 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में ले सकते थे। उसके बाद जैसे ही नीचे का पिवट पे सपोर्ट लेता है वहाँ पे और भी अपना एवरेजिंग कर सकते हैं। तो फिलहाल हम लोग को कोई बाइंग इनिशिएट नहीं करना है। इस वाले पिवट पे सपोर्ट हम लोग को दिख नहीं रहा है। 16,500 का जो पिवट है वहाँ पे अगर बड़ा सा ग्रीन कैंडल आपको 2-3 परसेंट का निफ्टी में बनते हुए दिखेगा तब तो हम लोग बाई करेंगे, नहीं तो और भी फॉल होगा। और नेक्स्ट पिवट निफ्टी फिफ्टी का है 16,057 के लेवल्स तक मार्केट गिर सकता है। तो इसलिए इस लेवल पे अब हम लोग निफ्टी बीस ईटीएफ में इन्वेस्टमेंट करेंगे। पहले 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में लिए हैं तो कोई बात नहीं है, अभी निगेटिव चल रहा होगा लेकिन डरने वाली बात नहीं है। निफ्टी बीस बहुत ही क्वालिटी होता है, तो निफ्टी बीस ईटीएफ दोस्तों कभी डूबता नहीं है, इसलिए हम लोग इन्वेस्टमेंट करेंगे 16,057 के लेवल पे। और एक और बड़ा खबर हम लोग को आईटी सेक्टर से आया है दोस्तों। एल एंड टी इन्फोटेक और Mindtree ने मर्जर अनाउंस किया है और कंट्री का fifth largest IT service provider बन जाएगा। और आज बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स LTI और Mindtree के दोनों रिस्पेक्टिव मीटिंग्स में एक घोषणा करते हैं कि दोनों कंपनी मर्ज होने वाला है और न्यू कंपनी का नाम रहेगा दोस्तों LTI Mindtree। और जो शेयर मर्जर होगा और Mindtree और LTI के जो इन्वेस्टर पहले से हैं तो LTI के 73 शेयर इक्विवेलेंट होंगे 100 शेयर्स ऑफ Mindtree के। और जो न्यू शेयर लिस्ट होगा दोस्तों LTI Mindtree नाम से जो कंपनी बनेगा वो उसमें करीब LTI Larsen and Toubro का करीब 68.73% का हिस्सेदारी रहेगा। और एल एंड टी ग्रुप के चेयरमैन ने इस मर्जर के बारे में बताया कि दोनों का बिजनेस ओवरलैप करता है, तो इसलिए एक स्ट्रॉन्गर कंपनी वजूद में आएगा दोनों के मर्जर के बाद।
और प्राइस टू अर्निंग रेशियो की बात करें Mindtree की तो 33 के पी पे आपको वर्क करते हुए दिख रहा है। एल एन टी इन्फोटेक की बात करें तो 35 के पी पे मिल रहा है। तो दोनों मैनेजेबल पी पे वर्क कर रहा है। इंस्टेड हम लोग को बहुत ही क्वालिटी रिटर्न पिछले एक डेढ़ साल में आईटी सेक्टर ने निकाल करके दिया था और एलटीआई और Mindtree ने भी बहुत ही अच्छा रिटर्न हम लोग को निकाल करके दिया था। तो दोनों कंपनी के मर्जर के बाद दोनों में आप इन्वेस्टमेंट करने का सोच सकते हैं और जो नया फॉर्मेशन कंपनी बनेगा उसमें तो आपको इन्वेस्टमेंट जरूर से करना ही है। फिफ्थ लार्जेस्ट इंडिया की आईटी सर्विस प्रोवाइडर बनने जा रही है ये कंपनी। क्वालिटी स्टॉक DMart की हम लोग बात कर रहे हैं। राधा किशन दमानी जी का फ्लैगशिप कंपनी है, सुपर चेन और रिटेल का बिजनेस करता है DMart. बहुत ही ज़्यादा ग्रोथ और रिटर्न हम लोग को पास में निकाल करके दिया है। तो DMart में हम लोग देख भी रहे थे बहुत ही ज़्यादा price to earning ratio high जा चुका था दोस्तों, करीब अढ़ाई सौ के पी से भी ऊपर वर्क कर रहा था। इस कारण से हम लोग को बड़ा फॉल होते हुए दिखा है DMart में। 200 डेज के मूविंग एवरेज से भी बहुत ही ऊपर चला था। इस क्रम में हम लोग को एफ I I D S का बड़ा सेलिंग देखने को मिलता है। और जब प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ज़्यादा ऊपर चले दोस्तों, किसी पिवट से टकराता है तो वैसे सिचुएशन में हम लोग को कुछ प्रॉफिट भी बुक कर लेना चाहिए। मान लीजिए बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी आपके पास है तो 10 स्टॉक है तो मान लीजिए 3-4 स्टॉक आप ज़रूर से प्रॉफिट बुक कर लें। उसके बाद नीचे आता है 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में, तो और भी अपना क्वांटिटी को इंक्रीज़ कर सकते हैं। और फिर यहाँ पे फर्स्ट एंट्री लेना है, उसके बाद और भी नीचे आता है तो नीचे का पिवट देखेंगे, जहाँ पे सपोर्ट लेगा वहाँ पे हम लोग बाई करेंगे। तो इस पिवट पे हम लोग को थोड़ा बहुत सपोर्ट लेते हुए हैमर कैंडल दिखा था, लेकिन बड़ा सा ग्रीन कैंडल हम लोग को नहीं दिखा 3-4% का, इसलिए एंट्री DMart में कोई एक्टिवेटेड नहीं हुआ था और भी हम लोग को फॉल होते हुए दिखा है। तो फिलहाल हम लोग को DMart में कोई बाइंग इनिशिएट नहीं करना दोस्तों, और भी फॉल हो सकता है। 150 के पी पे वर्क कर रहा था तो अभी बड़ा गिरावट हुआ है तो 100 की पी तक भी आ सकता है और उसके नीचे पी पे भी आ सकता है DMart. बहुत ही ज़्यादा ग्रोथ रखता है, हर साल स्टोर ऐड करता है, एक शानदार डेप्ट फ्री स्टॉक है, मैनेजमेंट इसका बहुत ही साउंड है, इसलिए हम लोग को DMart में ज़रूर से इन्वेस्टमेंट करना ही है, लेकिन थोड़ा अभी हम लोग को वेट एंड वॉच करना है। और 3700 के पिवट पे हम लोग को कोई ज़्यादा सपोर्ट देखते हुए नहीं बन रहा है, बड़ा सा रेड कैंडल बना है तो और भी फॉलो अप कैंडल हम लोग को दिख सकता है DMart में। और DMart का हम लोग को नेक्स्ट टारगेट जो दिखने को मिलेगा वो 3355 का देखने को मिलेगा। 3355 तक भी DMart आ सकता है अगर इस पिवट को भी ब्रेकडाउन नीचे की तरफ कर देता है तो बहुत ही बड़ा फॉल हम लोग को DMart में देखने को मिलेगा। 3355 पे आएगा तो बेस्ट बाई बनेगा DMart में, इसलिए फिलहाल हम लोग को कोई बाइंग इनिशिएट नहीं करना है। वॉच लिस्ट में ज़रूर रख ले क्योंकि बड़ा फॉल इसमें हो सकता है तो हम लोग को अच्छे प्राइस पे मिलेगा DMart. और भी क्वांटिटी हम लोग बल्क बाइंग भी यहाँ पे कर सकते हैं, डरने वाली बात नहीं है, लॉन्ग टर्म में अच्छा वेल्थ क्रिएट करके DMart देगा। और अगला स्टॉक जिसमें हम लोग को बड़ी फॉल देखने को मिल रहा है, करीब 8% से ऊपर हम लोग को गिरावट देखने को मिला। एंजल वन की हम लोग बात कर रहे हैं, एक शेयर ब्रोकर है जिसमें हम लोग बहुत ही अच्छा रिटर्न पास में निकाल करके दिया है। लिस्टिंग के बाद से ही बहुत ही अच्छा वन वे मोमेंटम हम लोग को ऊपर की तरफ देखने को मिल रहा था। तो यहाँ पे हम लोग बात भी किए थे, डबल टॉप का फॉर्मेशन था, 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ज़्यादा ऊपर चल रहा था और हम लोग को इन्वर्टेड हैमर दो बार दिखा था। तो इस लेवल पे हम लोग बात किए थे कि कुछ प्रॉफिट बुक करना है एंजल वन में, अगर नीचे की तरफ बाई किए हैं तो यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर ले, यहाँ पे हम लोग को सेलिंग देखने को मिल सकता है और वैसा ही होता है। और, और इस पिवट के लेवल से हम लोग को बड़ा फॉल देखने को मिल रहा है, करीब 20% तक का डिप हम लोग को एंजल वन में देखने को मिल रहा है मात्र 3-4 दिनों में।
तो इसलिए प्रॉफिट बुक करना भी बहुत ही ज़रूरी होता है दोस्तों। तो एंजल वन में अगर फिलहाल की बात करें तो अभी प्राइस 200 डेज़ के मूविंग एवरेज के करीब में आ चुका है, लेकिन तुरंत से इसमें हम लोग को बाइंग इनिशिएट नहीं करना है। लास्ट में हम लोग को अच्छा मोमेंटम देखने को मिला, बाइंग देखने को मिला है, उसके कारण हम लोग को हैमर कैंडल भी बनते हुए दिखा है। तो अभी हम लोग को बाइंग करने के लिए थोड़ा बहुत वेट करना पड़ेगा क्योंकि ट्रेंड बहुत ही डाउनवर्ड का है और भी फॉल कर सकता है। तो एक बड़ा ग्रीन कैंडल हम लोग को तीन चार परसेंट का एंजल वन में बनते हुए इस लेवल पे दिखेगा टू हंड्रेड डेज़ के मूविंग एवरेज के करीब में। तो फर्स्ट एंट्री लेना है, लेकिन ज़्यादा क्वांटिटी में बाई नहीं करना है, थोड़ा प्राइस टू अर्निंग रेशियो भी इसका हाई है और हम लोग को बड़ा फॉल होते हुए दिख रहा है, तो ट्रेंड डाउनवर्ड का है और भी फॉल हो सकता है। जैसे ही 200 डेज़ के मूविंग एवरेज को क्रॉस कर देगा नीचे की तरफ तो बड़ा फॉल हम लोग को देखने को मिलेगा। तो अगर लेवल्स की बात करें बाइंग करने के लिए तो 1500 के लेवल्स पे आप लोग बाई कर सकते हैं। जब यहाँ से हम लोग को ऊपर की तरफ मोमेंटम दिखेगा, 1500 तक जाते हुए दिखेगा, एक बढ़िया सा ग्रीन कैंडल, जैसे यहाँ पे एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल है उस तरह का ग्रीन कैंडल यहाँ पर दिखेगा, तो सपोर्ट लेते हुए दिखेगा, तब हम लोग बाई करेंगे। नहीं तो एंजल वन को अभी हम लोग को बाइंग नहीं करना है, ऊपर के प्राइस पे भी फंसे हुए हैं तो यहाँ पे वेट करना है। और अगला स्टॉक की बात करेंगे एलटीआई में। अभी हम लोग मर्जर की बात किए कि एलटीआई और Mindtree मर्जर होने वाला है, तो इसमें हम लोग को बाइंग कब करना है इसके बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो जैसा कि हम लोग देख रहे थे दोस्तों, एलटीआई बहुत ही क्वालिटी रिटर्न हम लोग को पास में निकाल करके दिया है। एक दो साल में बहुत ही अच्छा रिटर्न हम लोग को निकाल करके दिया था। एक कंसिस्टेंट कंपाउंडर भी स्टॉक रहा है। यहाँ पे हम लोग देख रहे थे डबल टॉप का फॉर्मेशन था, 200 डेज की मूविंग एवरेज से बहुत ज़्यादा ऊपर चल रहा था, तो यहाँ से हम लोग को एफ I I का बड़ा सेलिंग LTI में देखने को मिलता है। फिलहाल की बात करते हैं तो प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में आ जाता है और यहाँ पे भी हम लोग को ट्रायंगल पैटर्न दिखता है, उसका नीचे की तरफ ब्रेकआउट तो बड़ा फॉल होते हुए एलटीआई में दिखता है। तो नीचे का पिवट की बात करें तो नीचे का पिवट करीब 4224 पे है, 4224 पे अगला पिवट है, तो थोड़ा बहुत इसमें हम लोग को वेट करना पड़ेगा। जब इस लेवल पे आता है और सपोर्ट लेते हुए दिखेगा एलटीआई में तब हम लोग बाई करेंगे। अभी हम लोग फिलहाल इसमें वेट एंड वॉच करेंगे क्योंकि ट्रेंड डाउनवर्ड का है, 20 का मूविंग एवरेज क्रॉस कर चुका है 200 डेज के मूविंग एवरेज के नीचे, तो अभी हम लोग वेट करेंगे नेक्स्ट पिवट का, वहाँ पे सपोर्ट लेते हुए दिखेगा। अपने चैनल पे भी अपडेट करेंगे और टेलीग्राम ग्रुप पे भी अपडेट करेंगे कि एलटीआई को आप लोग बाई कर सकते हैं। तो थोड़ा बहुत इसमें एक दो दिन हम लोग को वेट करना पड़ेगा। भी देखने को मिला बहुत ही अच्छा रिटर्न पिछले एक डेढ़ साल में Mindtree ने भी निकाल करके दिया है और प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ज़्यादा ऊपर चल रहा था, बढ़िया कंसोलिडेशन था अपवर्ड में और यहाँ पे हम लोग को ट्रायंगल पैटर्न का भी ब्रेकआउट दिखा था, तो इस लेवल पे हम लोग प्रॉफिट बुक करने के लिए बोले थे Mindtree में। उसके बाद से हम लोग को बड़ा फॉल Mindtree में होते हुए दिख रहा है और 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में दोस्तों हम लोग फर्स्ट एंट्री लेने के लिए बोलते हैं। यहाँ से भी हमारा एनालिसिस थोड़ा बहुत गलत साबित होता है और भी प्राइस हम लोग को नीचे आते हुए दिखता है Mindtree में, तो बड़ा फॉल Mindtree में हुआ और 20 का मूविंग एवरेज 200 डेज के मूविंग एवरेज से क्रॉस करते हुए दिख रहा है। और अगर फिलहाल की बात करते हैं तो इस पिवट पे आज हम लोग को बढ़िया सा हैमर कैंडल बनते हुए दिखा है, 3206 के पिवट पे अच्छा सपोर्ट दिखा है। एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल का वेट करना पड़ेगा Mindtree में 3-4% का, तब हम लोग बाई करेंगे, नहीं तो यहाँ से भी इस पिवट को भी ब्रेक कर देगा नीचे की तरफ और नीचे वाला पिवट पे आ सकता है। नीचे वाला पिवट करीब आपका टू एट सिक्स जीरो पे है, तो इस पिवट पे भी आ सकता है। तो इसलिए स्मॉल क्वांटिटी में ही बाई करना है Mindtree को। कंपनी मर्ज होने वाला है, तो ऐसा नहीं कि न्यूज़ के बेसिस पे हम लोग इन्वेस्टमेंट करेंगे। हम लोग चार्ट एनालिसिस, ग्रोथ और क्वालिटी स्टॉक देखकर ही इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो यहाँ पे बाई करने के लिए एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल का वेट करें, थ्री फोर परसेंट का। लेवल्स की अगर बात करें तो थ्री फोर जीरो जीरो पे आप लोग बाई करके चल सकते हैं Mindtree को। तो एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल का वेट करें तीन चार परसेंट, उसमें कुछ क्वांटिटी Mindtree बाई कर लें और वहाँ से भी नीचे आता है तो नीचे का पिवट तक आप लोग वेट करें। तो होप आप लोगों को वीडियो अच्छा लगता होगा दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हमारा एक फ्री टेलीग्राम ग्रुप भी है, उसको भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं।